नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, भारत ने पहली बार स्वदेशी एंटीशिप मिसाइल का सफल परीक्षण किया है और ये मिसाइल पाकिस्तान और चीन की नेवी के लिए एक बड़ा खतरा बनकर उभरेगी। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यह मिसाइल है कौन सी, इसकी रेंज क्या होगी, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दरअसल दोस्तों, भारतीय नौसेना ने और drdo ने एक साथ मिलकर स्वदेश में बनी एंटी शिप मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। और आपको बता दूं, यह मिसाइल सभी तय मानकों को पूरा करते हुए पूरी सटीकता के साथ टारगेट को ध्वस्त कर दिया है। और जाहिर सी बात है, इस मिसाइल से भारतीय नौसेना की ताकत में इजाफा होगा। और कल यानी कि 18 मई 2022 को भारतीय नौसेना और भारतीय रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि drdo ने स्वदेश निर्मित नौसैनिक एंटीशिप मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। और ये टेस्टिंग उड़ीसा के चांदीपुर के तट के पास किया गया था। वहीं आपको बता दूं कि भारतीय नौसेना के लिए पहली बार हवा से लॉन्च की जाने वाली नई स्वदेशी नौसैनिक एंटीशिप मिसाइल बनाई गई है। और यह मिसाइल सी स्कीमिंग ट्रेजेक्टरी पर चलते हुए सीधे टारगेट से जाकर टकराती है। और सी स्कीमिंग का मतलब है कि मिसाइल समुद्र की सतह से कुछ फीट या कुछ मीटर ऊपर तेजी से उड़ते हुए जाती है, जिससे वह रडार में पकड़ में नहीं आती है। वहीं इस मिसाइल में एक खास तरह का निशान भी देखा जा रहा है, जिसे लग रहा है कि यह मिसाइल परमाणु हथियार भी ले जा सकती है। और इसके बारे में indian navy की तरफ से अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है कि ये मिसाइल परमाणु हथियार भी ले जा सकती है या फिर नहीं। वहीं यह मिसाइल समुद्र से इतना कम ऊंचाई पर उड़ती है कि दुश्मन उस मिसाइल को मार कर गिरा नहीं सकता। और यह तकनीक सिर्फ और सिर्फ भारत के ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल में है। और टेस्टिंग के दौरान इस मिसाइल की सटीकता और वेल्डिनेशन नियंत्रण, गाइडेड और मिशन संबंधी अन्य एल्गोरिथम की जांच की गई। सब कुछ एकदम सही निकला। मिसाइल के रास्ते में लगाए गए सेंसर्स ने मिसाइल की ट्रेजेक्टरी और सभी इवेंट को सही से कैप्चर किया है। वहीं आप लोग जानते होंगे कि समुद्र की सतह से चिपक कर चलने की टेक्नोलॉजी सिर्फ ब्रह्मोस मिसाइल के पास है और अब इस स्वदेश निर्मित नेवल एंटीशिप मिसाइल में भी देखा जा सकता है। वहीं आपको बता दूं कि यह मिसाइल नौसैनिक हेलीकॉप्टर्स पर लगाई जाएगी ताकि दुश्मन नेवी के शिप्स और उनकी सबमरीन को आसानी से निशाना बनाया जा सके। वहीं फिलहाल के लिए इसकी लॉन्चिंग सी किंग 42 बी हेलीकॉप्टर से की गई थी और इस मिसाइल में state of the art navigation system लगता है। इसके अलावा इंटीग्रेटेड एवियनिक्स भी है। और इस परीक्षण के दौरान drdo के सीनियर वैज्ञानिक और भारतीय नौसेना के अधिकारी मौजूद थे। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस सफलता पर drdo और indian navy के अधिकारियों को बधाई दी है। वहीं भारतीय नौसेना अभी तक ऐसी मिसाइलों को दूसरे देशों से खरीदा करती थी, लेकिन अब इस एन एस missile के सफल परीक्षण के बाद जल्द ही इसे भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा और ये मिसाइल चीनी नौसेना के लिए बेहद ही खतरनाक साबित होंगी। वहीं अब आप लोगों का क्या कहना है, डीआरडीओ और नौसेना के एक साथ मिलकर सी किंग हेलीकॉप्टर से इस एनएसएम मिसाइल के सफल परीक्षण पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।